Welcome back guys, I'm your educator Divyanshi Yadav and in today's lesson we are going to discuss about a very important topic that is pressure groups and political parties. तो चलिए देखते हैं क्या रिलेशनशिप है between pressure groups and political parties and क्या डिफरेंसेस हैं। देखिए क्या होता है जब इलेक्शंस आने वाले होते हैं उस टाइम पे गवर्नमेंट क्या करती है, हम लोगों के पास आती है, जनता के घर घर जाती है, उनसे पूछती है कि उनकी क्या डिमांड्स है, ठीक है। जनता से कहती है आप आदेश दीजिए और हम उस आदेश को पूरा करेंगे, क्योंकि जनता क्या है, जनता सोर्स ऑफ पावर है। We the people of India are the source of power. हम डिमांड करते हैं जैसे कि हमें एम्प्लॉयमेंट चाहिए या फिर हमें वाटर फैसिलिटीज़ चाहिए या प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी नहीं मिल रही है, तो उस टाइम पे गवर्नमेंट बोलेगी यस यस आपको सब मिल जाएगा अगर आप हमें वोट देते हैं तब। हमने इस पार्टी पे ट्रस्ट किया और इसको अपना वोट दे दिया, तो अब क्या हुआ, हमने पावर ट्रांसफ़र कर दी, यानी कि पावर अब किसके पास है, इस पॉलिटिकल लीडर के पास है। तो अब इलेक्शंस हो गए, अब गवर्नमेंट पावर में आ गई, तो भाई अब गवर्नमेंट की मर्ज़ी है कि वो क्या करेगी, ठीक है। वो भूल जाएगी कि उसने आपसे एम्प्लॉयमेंट की बात करी थी, आपको वाटर फैसिलिटीज़ देने की बात करी थी, इलेक्ट्रिसिटी की बात करी थी। तो अब क्या होता है गाइस, अब हमें कोई इंसान चाहिए जो गवर्नमेंट को याद दिलाए कि उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, उसने हमसे क्या प्रोमिसेस किए थे। तो अब ये काम कौन करेगा, ये काम करेगा pressure group. These pressure groups are the link between governed and the government. In pressure groups का काम है कि गवर्नमेंट पे नज़र रखे और गवर्नमेंट को याद दिलाए कि उनके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं और उनको क्या काम करना है। So what are the pressure groups? देखिए pressure groups का काम क्या है, to bring change in the public policy by exerting pressure on the government. इनका काम होता है कि पब्लिक पॉलिसी में चेंजेस लेके आए by exerting pressure on government, government पे प्रेशर क्रिएट करें ताकि गवर्नमेंट कोई भी ऐसी पॉलिसी ना लेके आए जिससे कंट्री का हार्म हो या फिर किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को हार्म हो। पॉलिसी ऐसी होनी चाहिए जिससे पूरी कंट्री का बेनिफिट हो। pressure groups के कई सारे नाम हैं जैसे कि interest group, vested groups, protest group या फिर lobby groups. Pressure groups usually non profit and volunteer organisations होती हैं क्योंकि ये किसी सोशल कॉज के लिए बनाए जाते हैं, इनका एक स्पेसिफिक पर्पस होता है। तो अब बात आती है कि इन pressure groups को कौन ज्वाइन कर सकता है। देखिए अगर मुझे अपने इन्वायरमेंट से प्यार है तो मैं एक ऐसे ग्रुप को ज्वाइन करना चाहूँगी जो इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए काम कर रहा हो। सिमिलरली अगर मुझे वुमेन राइट के लिए आवाज़ उठानी है तो मैं वुमेन राइट्स वाला ग्रुप ज्वाइन करूँगी। लेकिन अगर इसी जगह कोई मिसोजिनिस्ट इंसान है तो वो वुमेन राइट वाले ग्रुप को क्यों ज्वाइन करना चाहेगा? सो, इसलिए only persons with similar set of values and belief can join that pressure group. ये pressure groups उन लोगों का व्यू पॉइंट रिप्रेजेंट करते हैं जो सोसाइटी के करंट कंडीशन से खुश नहीं है, सेटिस्फाइड नहीं है। ये प्रेशर ग्रुप गवर्नमेंट को इन्फ्लुएंस करेंगी कि हमें आपसे बहुत उम्मीदें हैं भाई, आप प्लीज़ इस चीज़ पे ध्यान दीजिए।
Pressure groups democratic process का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि ये कंसर्न ग्रुप होते हैं जिनको फ़र्क पड़ता है अगर सोसाइटी में कुछ गलत होता है तो। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इलेक्शन के टाइम पे एक्टिव हो रहे हैं, ये थ्रू आउट द प्रोसेस जो पाँच साल का टर्म है ये फुली एक्टिव रहते हैं एंड फुली पार्टिसिपेट करते हैं। Pressure groups are non partisan. So non partisan is the correct word for pressure groups. देखिए, प्रेशर ग्रुप कोई नेगेटिव वर्ड नहीं है। प्रेशर ग्रुप एक सिविल सोसाइटी का ग्रुप बोल सकते हैं because they are the group of people जो गवर्नमेंट पे नज़र रखते हैं। So pressure groups are very important part of democracy. Non partisan का मतलब है कि जिसको सिर्फ मुद्दे से मतलब होता है। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है अगर कोई Political party है, अगर उस Political party को पता है कि एम्प्लॉयमेंट नहीं है, लेकिन अगर वो बोलेगी इसके अगेंस्ट तो वो खुद की ही पार्टी को वीक कर देगी, और अगर अपोजिशन वाले बोलेंगे तो क्या होगा, वो एक पॉलिटिकल एजेंडा हो जाएगा। तो इसलिए हमें pressure groups चाहिए जिनको सिर्फ मुद्दे से मतलब है, जहाँ पे सरकार की नीतियाँ गलत लगेंगी दे विल स्पीक। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ प्रेशर ग्रुप। देखिए, pressure groups all over the world होते हैं, सिर्फ इंडिया की बात नहीं हो रही है। वेस्टर्न कंट्रीज जैसे कि इंग्लैंड, फ्रांस, यूएसए, वहाँ पे भी pressure groups हैं, लेकिन फ़र्क क्या है, वहाँ के जो pressure groups हैं वो ज़्यादा डेवलप्ड हैं as compare to India. So let's see India में कौन-कौन से pressure groups हैं। फर्स्ट है business group. Business groups are the most recognised pressure groups in India. FICCI, C I I, ASSOCHAM, ये सारे बिजनेस ग्रुप हैं जो गवर्नमेंट पे तब प्रेशर क्रिएट करेंगे जब इकोनॉमी स्लो डाउन होगी या फिर टैक्सेस से रिलेटेड, जीएसटी से रिलेटेड या कॉर्पोरेट से रिलेटेड जो भी इश्यूज होंगे वो सारे इन ग्रुप्स के अंडर आएंगे। सेकंड है agrarian group. As you know, India को लैंड ऑफ एग्रीकल्चर कहा जाता है, लेकिन फिर भी किसान को कितनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। लोन से रिलेटेड, इरिगेशन प्रॉब्लम्स हैं, सीड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, मानसून्स हैं, सुसाइड्स हैं। ऐसा माना जाता है कि इंडिया में हर दिन एक फार्मर सुसाइड करता है। तो इस सब के लिए गवर्नमेंट पे कौन प्रेशर क्रिएट करेगा? Agrarian groups. All India Kisan Sabha, Bharatiya Kisan Union, All India Kisan Sammelan, these are the important agrarian pressure groups. एक रीसेंट एग्जाम्पल देखते हैं जिससे आप थोड़ा और अच्छे से समझ जाएंगे। रिसेंटली क्या हुआ इंडिया में कई सारे स्टेट्स में, जैसे कि दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, कर्नाटका में थाउजेंड्स ऑफ फार्मर्स ने प्रोटेस्ट किया अगेंस्ट फार्म बिल, क्योंकि जो फार्म बिल था वो फार्मर्स फ्रेंडली नहीं था। And around nine to ten pressure groups इस प्रोटेस्ट का पार्ट थे एंड ये pressure groups गवर्नमेंट पे प्रेशर क्रिएट कर रहे थे। ऐसा नहीं है कि जो हो रहा है होने दो, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। जहाँ पे भी सरकार की नीतियाँ गलत लगेंगी they will speak because they are concern group. Third है स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन। स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन किसी न किसी Political party से एफिलेटेड होते हैं। एबीवीपी यानी कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, ये बीजेपी से एफिलेटेड है। एनएसयूआई यानी कि National Students Union of India, ये कांग्रेस से एफिलेटेड है।
ए I S F यानी कि ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन, ये सी पी आई से एफिलेटेड है। एंड एस एफ आई यानी कि स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया, ये सी पी एम से एफिलेटेड है। ये सारे स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन कि, किसी ना किसी Political party से एफिलेटेड हैं, बट वी प्रिटेंड इनका काम है प्रेशर डालना। फोर्थ है ideology based groups. Ideology based group के पीछे कोई पर्टिकुलर आइडियोलॉजी होती है या फिर कोई कॉज होता है। फॉर एग्जाम्पल नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा रिवर्स पे डैम्स के कंस्ट्रक्शन के अगेंस्ट ये आंदोलन स्टार्ट हुआ था। इस आंदोलन को शुरू करने के पीछे सोशल और इन्वायरमेंटल कॉज था। Chipko movement that was started by Sunderlal Bahuguna, Anna Hazare का India against corruption movement and women right organisation for protection of women rights. So मैंने यहाँ कुछ ही आइडियोलॉजी बेस्ड ग्रुप्स कवर करे हैं, लेकिन there are number of ideology based group, आप बस नाम लीजिए और आपको उससे रिलेटेड ग्रुप मिल जाएगा। Fifth is religious organisations, R S S, V H P, Jamaat Islami, Shiromani Akali Dal, all these are religious organisations. So recently जो फार्मर्स प्रोटेस्ट हुआ है उसका पार्ट भी है ये शिरोमणि अकाली दल। गवर्नमेंट पे प्रेशर क्रिएट करने के लिए सिर्फ प्रोटेस्ट ही नहीं किए जाते हैं फ्रेंड्स, इसके अलावा कई सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि मेन स्ट्रीम मीडिया में क्या होता है, डिबेट्स एंड डिस्कशंस होते हैं ताकि वॉइस गवर्नमेंट तक पहुंच पाए। फेसबुक पे ग्रुप्स बनाए जाते हैं, ट्विटर पे ट्वीट्स किए जाते हैं, थाउजेंड्स ऑफ ट्वीट किए जाते हैं ताकि गवर्नमेंट पे प्रेशर क्रिएट हो और गवर्नमेंट को आंसर देना पड़े। इसके अलावा और क्या कर सकते हैं आप, लॉबिंग कर सकते हैं। लॉबिंग में क्या होता है फ्रेंड्स, जो लाइक माइंडेड लोग होते हैं वो एक साथ मिलके लॉबी क्रिएट करते हैं। मान लीजिए बीजेपी में कोई ऐसा इंसान होगा या फिर सीपीआई में कोई ऐसा इंसान होगा या कोई ऐसा ब्यूरोक्रेट होगा या फिर कोई बिजनेसमैन होगा जिनकी थिंकिंग एक जैसी होगी, जिनका मोटिव एक होगा, तो ऐसे लोग क्या करते हैं, ये लोग मिलते हैं एंड आपस में लॉबी क्रिएट करते हैं, जिसमें ये लोग सेमिनार्स कंडक्ट करते हैं, गेट टुगेदर करते हैं एंड गवर्नमेंट पे प्रेशर क्रिएट करते हैं। सो ये थे types of pressure groups and different ways of creating pressure. Next है Political parties. Political parties ऐसे लोगों का एसोसिएशन होता है जिनके पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव्स, प्रिंसिपल्स, एम सब कॉमन होता है। Political party contest elections. So political parties election contest करवाती हैं, लेकिन फ्रेंड्स देखिए ऐसा बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है कि आपको इलेक्शंस फाइट करने के लिए किसी Political party का मेंबर होना चाहिए। आप इंडिपेंडेंटली भी इलेक्शंस फाइट कर सकते हो without joining any political party. हर इंडिविजुअल के पास पूरा राइट है कि वो अपनी Political party बना सकता है under article 19(1) C. We have freedom of association, और अगर आपको कोई रोकता है तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं।
और जो Political parties हैं उनके लिए बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है कि वो खुद को रजिस्टर करवाएं in Election Commission of India. आप बिना रजिस्ट्रेशन करे भी अपनी Political party बना सकते हैं, लेकिन जिनको रजिस्ट्रेशन करवाना है वो रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हैं। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है कि रजिस्ट्रेशन चाहिए ही चाहिए under Election Commission of India. लेकिन जो Political party रजिस्ट्रेशन करवाती है तो उसको उसका एडवांटेज भी मिलता है। फिर बात आती है कि इन Political parties का मेंबर कौन बन सकता है। तो people with similar political ideology can become the member. Political parties का अल्टीमेट गोल क्या होता है? To acquire power. इन पार्टीज़ का कोई एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव नहीं होता है। ये मैनिफेस्टो प्रोड्यूस करते हैं जिसमें बहुत सारी चीज़ों को कवर किया जाता है। And political parties are accountable to people, यानी कि Political parties को लोगों को जवाब देना पड़ता है और चीज़ें जस्टिफाई करनी पड़ती हैं। नेक्स्ट है kinds of party system. So three kinds की पार्टीज़ हैं वर्ल्ड में, one party system, two party system and multi party system. So one party system में क्या होता है? Only one ruling party exist and no opposition. सिर्फ एक रूलिंग पार्टी होती है एंड उसका कोई भी अपोजिशन नहीं होता है। ये सिस्टम देखने को मिलता है यूएसएसआर में एंड ईस्ट यूरोपियन कंट्रीज में। टू पार्टी सिस्टम में सिर्फ दो मेजर पार्टी एग्जिस्ट करती हैं, जैसे कि यूएसए और ब्रिटेन में देखने को मिलता है। मल्टी पार्टी सिस्टम में बहुत सारी Political parties होती हैं एंड ये Political parties आपस में कोलिशन भी कर सकती हैं, यानी कि गठबंधन कर सकती हैं। मल्टी पार्टी सिस्टम कौन-कौन सी कंट्रीज में है? France, Switzerland, Italy and India. So now let us summarise, देखते हैं pressure groups and political parties में क्या डिफरेंसेस हैं। Pressure groups इलेक्शंस नहीं कंटेस्ट करते हैं, whereas political parties contest elections. Pressure groups are not at all accountable to people, whereas political parties are accountable to people. Political parties को जनता को जवाब देना पड़ता है, चीज़ें जस्टिफाई करनी पड़ती हैं, चीज़ें एक्सप्लेन करनी पड़ती हैं। Pressure groups का एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव होता है जिसके लिए ये ग्रुप्स गवर्नमेंट पे प्रेशर क्रिएट करते हैं, वेयर एज Political parties का कोई एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव नहीं होता है। Political parties के मैनिफेस्टो होते हैं जिसमें वाइड रेंज ऑफ इश्यूज को कवर किया जाता है। Pressure groups का एम होता है एट एक्सर्टिंग इन्फ्लुएंस। ये गवर्नमेंट को इन्फ्लुएंस करते हैं ताकि गवर्नमेंट अपने डिक्लेयर ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करे, वेयर एज Political parties का एम क्या होता है? To acquire power. So this is it guys. If you enjoyed the lesson, do smash the like and subscribe button and don't forget to press the bell icon. See you in the next lesson. Thank you very much.